अलो फ्रेंड्स स्वागता आपका एक बार फिर से मेरे इस यूटूब चैनल पर आज हम राजस्तान बुगोल बीए पार सेकिंड में हमारा टॉपिक खनीज इंसादन चला रहा था आज उसे हम कंप्लीट करते हैं तो खनीज इंसादन से रिलेटेड आज यह चैप्टर अंतिम है जिसमें में राजस्तान में एदात्वी खनीजों के बारे में बात कर रहे थे और एदात्वी खनीजों में से अब कुछ रासाइनिक खनीजों है वो हमारे बचते हैं आज इस वीडियो लेक्चर में हम उन रा आने वाला कल बचाईए प्रक्षारोपन आज की मेहति आउशकता है जिसका जिसकी पूरी की पूरी जिम्मिदारी जो है वो हम लोगों पर है हम अपनी जिम्मिदारी को पहचाने और वरक्ष लगा कर इस धर्ति को और इस धर्ति धर्ति पर आने वाले जीवन को स्राल बना लाने में प्रियास करें कि राजयां शुरू करते हैं हमारा आज का टूपिक राजस्तान में घर साइनिक ऍधाथ का यह का ही एक पार्ट है और घर की के बारे में कि जानेंगेगए दीशीर सबसे पहले पर लिद्फ भी थे असेवाज विर्स हिस आख किनी करते हैं कि राजस्तान में देश का तेरा राजस्तान देश का तेरा प्रतिश्रत नमक का उत्पादन होता है अलांकि मोस्टली जो राजे देश में जो नमक है वो समुद्री नमक का उत्पादन होता है लेकिन राजस्तान में जो है वो समुद्री नमक का तो पार्ट नहीं मिलता लेक कि खारे पानी की जिलों से नमक का उत्पादन राज्य में किया जाता है और खारे पानी की जिलों कि से नमक उत्पादन में राज्य का देश में महत्पुन स्थान है राजस्तान में जो नमक उत्पादन के प्रमुख छेत्र और प्रमुख खारे पानी की जीले हैं जिनसे की नमक का उत्पादन किया जाता है उनमें से जो महत्पुन हैं उनमें सबसे पहले सांबर ये राज्ये की नमक उत्पादन की सबसे महत्पुन खारे पानी की जील है और में 20 मीटर मोटी नमक की परतें पाए जाती हैं सामवर जील का जो कैच मेंट एरिय से कई छोटे बड़े नदी नाले जो है वोग्रव ये याखर गिरते हैं और भूममी में यहां की चटानों में मोजूद वूटल है वे लमन इसरी तैयर पर लाकर जमा करते हैं साती सांबर जील के बारे में भूग्रव वेताओं का ऐसा मानना भी है कि ये तिति सागर कीकी यानि राज yapी हैं सांबर डीडवाना अपन्चवद्रा ये जो जीले हैं एक अवशेस Technology Indie इतना बड़ा श्रोत मोजूद है और दूसरा सामबर जील या डीडवाना जील या पंचवद्रा जील जो है उनकी भूगरविक स्रंचना को यह दि देखें तो उनकी जो चटानी स्रंचना है वो भी लवणिये हैं यानि उनकी चटानों में नमक पाये जाता है जो कि एक महत्पुन नमक का स्रोत है सामबर जील से सोडियम क्लोराइड सोडियम सलफेट सोडियम कार्बोनेट सोडियम बाइकार्बोनेट इनका क्लोराइड सोडियम सलफेड और सोडियम बाइकार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट जो है वो सामबर जील से उत्पादित हो क्यार नमक रेश्टा नमक और पान साल्ट तो तीन प्रकार से नमक का उत्पादन यहां से किया जाता है दूसरी जो परमुख जील है डीडवाना नागोर जीले में मौझूद है और इस डीडवाना जील से सोडियम सल्फेट का उत्पादन किया जाता है कि यहां पर राजस्तान सरकार का sodium स्वेंटर स्थापित है जो कि यहां नमक उत्पादन का काम करता है तीसरी प्रमुक जील है वो है पंच भद्रा यह बाडमेर जीले में मौझूद है यहां उत्तम किसम का sodium chloride नमक उत्पादित होता है यहां पर भी राजस्तान सरकार का स्वेंतर स्थापित है जो कि यहां से नमक उत्पादन का कार्यां करता है इसके लावा लूंकंसर जील भी है जहां पहले नमक का उत्पादन हुआ करता था लेकिन वरतमान में उत्पादन नगन्य है और इस इन प्रमुक जीलों के तरिक भी कई छोटी जीले और भी हैं जहां से की राजय में नमक का उत्पादन थोड़ी बहुत मात्रा में होता है जिनमें जैसल मेर में है कि बाड मेर जीले में भी है तो यह राजय में नमक उत्पादन के प्रमुख जीले और जिनसे की राजय नमक राजस्तान का राजस्तान नमक के अब हम बात करते हैं बहरी पधर भी का बहरी पथर के नाम से भी इसको हम पुकारते हैं और है अलवर में राजगढ उदयपूर में जगत रेल पातलिय केवड़ाव बाबरМыल यह उदयपूर के परमुक्ht ब्राइडों 2 चहत्रेट है और तो शिक्कर जिला भी बेराइट उत्पादन में महत्वपुन स्थान राज्य का महत्वपुन जिला है यहां नारोड़ा खर्बिनापूर यह प्रमुख चेतर है और राजसमंद जिले में तिलवाडा केसूली नाथ दुवारा यह प्रमुख बेराइट उत्पादक चेतर है तो अलवर उद्यपूर सिक्कर और राजसमंद यह राज्य के प्रमुख बेराइट उत्पादन उत्पादक जिले है जिन फोटकाट M मिनें राज्य का देश में पहला दान के हंटती के उत्वादन में राजय सथान देश में परत्म स्थान पर है और परकवयृ उत्वाद्पादक जो जिले हैं उनमें के ँद गयlar वाद में शिकर के लसायिट उतफादन में राज्यले में सिकर झिले का पर्थम है निब्ता हैлем के लगते हैं इसके बाद करते हैं बेंटुणाइट के बारे में यह भी एक रहा और भी झाहते में बार्ढमेर ईप्कनिरों से प्राप्ट मादूपूर जिलूं से प्राप्त किया जाता है फिर आपाइरैट का एक मत्र उत्वादक जिला सोभा हो है वह है कि शिकर यहीं ठरीमि किया जाता है अब हम बात करते हैं सायनिक रीजों के बाद कुछ बहुमले पत्थरों के बारे में राजे में कई बहुमले पत्थर भी राप्त किये जाते हैं हालांकि उनका उत्पादन जो है वह उत्पादन उतना ज्यादा नहीं है लेकिन फिर भी इनका जो राजे की पर्मुख पन्ना उत्पादक जो छेत्र हूं में काला गुमां मृम में टिककी गोगुंदा यह पर्मुख हां तो काला गुमां राजशा समें जिले यंद्फरार से Şu वा जाना जाता है काला गुमां टिककी ओरुicios गोगुंदा गिशुकर उर राश्मञ राजस्तान का तामडा उत्पादन में एक आधिकार है, तामडा उत्पादन में राज्यका सबसे महत्पुन जिला जो है वो टोंक जिला, टोंक जिला में राजमहल, गाउरी, कुशलपुरा, जनक पुरा, ये टोंक जिले में तामडा उत्पादन के परमुक छेतर है, राजम मेर के बाद जो भीलवड़ा में जहां तामड़ा मिलता है उनमें कमलपुरा दादिया बल्या खेड़ा कमलपुरा दादिया बल्या खेड़ा यह जो है यह तामड़ा उत्पादक छेत्र हैं भीलवड़ा जिले के सिकर जिले में जहां तामड़ा मिलता है उनमें महुआ बाग कैश्वर सिकर चले में थामड आपको से बाते हैं कि तोस्चान में समश्यां के बारे पूर्वी राजस्तान में पूर्वी भागों में हुआ है तो राजस्तान में खनीचों का एसमान और एसंतोस जुनक वित्रण यह भी समस्य है जिस कारण से कि उद्ध्योग का जो विकास है वह सभी जिए सभी धंग से नहीं हो पाया है कि दूसरी जो समझे राजय में खनीजों से संबंदित आती है वो है अधारबुत खनीजों का अभाव तो राजय में तो उर्जा खनीजों का बड़ा ही अभाव है हलांकि राजय में पेट्रोलियम और गेस के प्रयाप्त बंडार होने के अनु सब्सक्राइब करने के लिए और के लिए वो मेंगी पड़ती है दूसरे राज्यों से दूसरे जगों से उसको हमें लाज्यों पड़ता है तो राजय में अधारबुत खनीजों का बहाव और उर्जा संसाधनों का बहाव जो यह भी खनीज उद्ध्यों की प्रमुक्र समश्या है फिर खनन चेत्रों में प्रिवहन साधनों का बहाव क्योंकि राजस्तान की भूमी जो है वो मुरुष्टली भूमी है और सड़क प्रिवहन रेल प्रिवहन का अभी पूर्णतिया राज्ये में सभी जिगह पर उस लेवल का विकास नहीं हो पाया है दूरुष्टर राज के चहते खास करके जहां घने प्याडी चहत्र है या घने जंगल से रहां जहां की हमारे राज्ये के खनीज घनन रभश पुझूद है वहां तक प्रोपर ट्रांस्पोर्टेशन जो सुविदा है उसका अभी अभाव चल रहा है यानि परिवहन साधनों के चलते हैं जो खुणी संसाधन हम प्राप्त करते हैं उनका खनन करते हैं उनका सही डंग से परिवहन नहीं हो पाता और जहां लागत उनकी ह प्रिवहन साधनों का अभाव भी राजय में खनिच उद्ध्यों के विकास की प्रमुक्त समश्या बना हुआ है प्रावीदियों का अभाव राजय में बहुत से स्थान है खास करके रावली के जो रक्षनी भाग है वहीं पर ही मौश्कली राजस्तान में खनिच पाए जा इंडा चैत्रों में अभी भी जो खनिच घनन के तक्निक और हमारी प्रमप्रागत खनिच उन्हाव उनीच किया जा रहे है जिस प्रकार से अन्य देशों में या अन्य बड़े खनीज उत्पादक शेत्रों में जिस प्रकार की मशीनरी का इस्तमाल जिस प्रकार की तकनीक का इस्तमाल किया जाता है उस प्रकार की तकनीक और मशीनरी का इस्तमाल अभी राजय में नहीं हो पा रहा है उसका कारण एक य पर इतने बड़ी तक्निक ये वहां पर इस्तमाल किये जा सकें पिर उत्पादन लागत अधिक होना तक्निकों का भाव होने से प्रवीदियों का भाव होने से प्रिवहन साधुनों का भाव होने से इन सब के कारण से राज्य में और साथ में सबसे बड़ी बात कि एक ही जग से राज्य में खरीचों के उत्पादन लागत जो वो अधिक आती है जब कि अन्य राज्यों में जो है एक साथ मिलना जिसे कि वहां उत्पादन लागत में कमी आती है जब कि हमारे राज्य के जो खरीच बंडार है वह बिखरे वह परती रूप में मिलते हैं उस वज़े से भी यह उत्पादन लागत अधिक होती है और प्रावीदियों का इस्तमाल जो है वह पुर्णतिया नहीं हो पाता तो लागत ज्यादा रहती है तो खरीच हमारा महंगा पढ़ता है जबकि अन्य राज्यों का खरीच सस्ता पढ़ता है तो इसलिए हमारे राज्य के खरीच को बजार में प्रतिस परदा का भी सामना करना पढ़ता है जिसमें हम पिछड जाते हैं कि इसके लिए पुंजी तकनीक वे जानकारी के अभाव में भी उत्पादन कम हो पाया है उनमें मौझूद जो तत्व हैं उनकी अभी जानकरी पुर्णता नहीं मिल पाई है इसके अत्रिक्त पुंजी का भी अभाव है और तकनीक का भी अभाव है जिसकारण से भी उत्पादन भी कम होता है और लागत भी ज्यादा आती है प्रिवहन के दरें भी उंची है जाए रेल भाड़ा हो या अन्य प्रिवहन सादनों का भाड़ा हो उसकी उंची दरों की वज़े से भी प्रिवहन अलागत बढ़ जाती है कुशल शर्मिकों का भी अभाव है चूंकि राज्य में बिखरे हुए परतिरूप में खनीज मिलते हैं तो उस वज़े से भी श चाहि قण पर्शुमिट के जटर में जिस तरह से शर्मिक मिलते उस परकार से नहीं मिल पाते तो कुशल शर्मिक जो कि नोह को हम्हए उनकी का कर पबारन कर पाए ऐसे कुशल शर्मिक हमें अन्य राजिए gio trade से बाहरे से मंगवाने पड़ते हैं इसलोडतें से भी हमारे Cath bearings कि छो बीट दर्गत है वबढ़ जाती है कि ही जल की कमी पूरे राज्य में सबसे महत्पुन है खासटे कि पश्मिराजस्तान भी एक बड़े विक्राल रूप में मौझूद है हम आजकल अखबारों में रहे हैं अवेद बजरी खनन या वेद किसी और खनन के बारे में कभी किसी इंस्वेक्टर की हर्त्या तो कभी कोई और इस तरह के जो है वह होते ही रहते हैं तो यह वैद कि समझा जो है यह भी राजसु वेवस्था को होता है और उस खनीज का जो मुल्य है वो राजे के जो हमारा राजसु है उसको नहीं मिल पाता तो यह राजस्तान में खनीजों की पुर्मुख कुछ समश्चाई हैं और इसके त्रिक्ष और द्योगित पिछले पन के कारण राजस्तान भी राजय से जो निकाले जाने वाल एखनीज है उनका उप्योग राज्जे में नहीं हम कर पाते बलकि उनकी उन्हें अन्य राजयों में भेजना पड़ता है यहनि हमारे राजय में की मांग कम है क्यूंकि ओजोगिक विकास अभी तक राजय लनकी दर्शटी से देखें तो राजासरान जोए अभी बिमारश्तान में के द शिरल्डी में ही गिना जाता है राजा यहां पर उद्योग के इकाईयों की स्थापना की जाए तो राजस्तान में खनीज उद्योग को और भी बढ़ावा मिल सकता है कई महत्मुन खरीजों के अल्प मात्रा होने से उत्पादन नग्रन्ये हुते हैं जिनकी के मात्रा बहुत हीँ अल्प है जैसे कि बांस्वारा में मिलने वाला सोना और लिए सिसके खंण परेखनों पर को नहीं लेकिन फिर भी सूना ॥ारा उसमंचापादन जुद आपया नहीं किया जाता या नगंडर को अभ Rs. 92 होता हैं उसके तरिक ख्लंकोर मवें पहलु जो राजस्तान में खंडी होकूर करिमा होके सा मध्यार सुद्गें तो जो राजहित्क जो निसकी धु है वो भी इस प्रकार के याई छाणान के च्छेटर में अस्तक्षेब mean JP फ़ में अपना अस्तक्षाब राखते हैं उससाने में जो कि खदान जो है उनके बंट्वारे में और साधी साथ बहुत मोस्ट जो में वहां राजनेतिक व्यक्तियों की ही हैं तो इस राजनेतिके exactamente की वज़े से हमारे राज्य में खनीज उद्ध्योग अतना विक्षित ऊतना विकास नहीं कर पाएं बहुत बड़े पहुंचवाले जो लोगां उन्हें को ही यह कंज़ च्रावान्ति तो किये गए और उन absorption राजनितिक हस्तक्षेप बड़ी मात्रा में मिलता है जिस वज़े से राज्य में जो खनिज उद्धोग जो है वो समश्यागरस्त छेत्रों में शामिल किया जाता है पर कुछ प्रभावशली वेकितियों का आधीपत्य है था यूथ बताया कि कुछ राजनितिक उपनी पहुंच रखने वाले लोग हैं या जो स्वाहिसे राज्य में नहीं नहीं हो पाया है उमीद है कि इन सारी समशाओं का समाधान धीरी धीरी जैसे जैसे निकलेगा राजस्तान खनीजों में अपना और भी महत्वपुन स्थान बनाएगा ना केवल देश में बलकि विदेशों में भी और उमीद है कि आपको ये वीडियो लेक्षर अच्छा लगा होगा आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए वरक्ष लगाईए धर्ती को हरा भरा कीजिए खुशाल रहिए धर्ती को भी खुशाल रखिए स्वस्त रहिए थैंक्यू सो मच